नमस्कार दोस्तों, Awesome Garden में मैं राकेश शर्मा आपका फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे calendula के ऊपर। ये जो आपके सामने है, ये calendula का पौधा है। ये एक winter flower सीज़न का पौधा है। और दोस्तों, इस पर फूल जो आते हैं वो बहुत ही खूबसूरत फ्लावर आते हैं इसके ऊपर। इस पे ऑफिशियल येलो और ऑरेंज कलर भी आता है और इसमें क्रीम कलर भी आता है। तो दोस्तों, इसके बहुत सारे कलर हैं, इसमें तीन चार कलर आते हैं दोस्तों। और इसको हम सीड से ग्रो कर सकते हैं और हम इसको नर्सरी से लेकर आ सकते हैं। तो दोस्तों, इसको ग्रो करना बहुत ही आसान है। आप इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं फ्लावरिंग सर्दियों में। तो अगर आप अभी तक इसको लेकर नहीं आए हैं तो आप इसको ले आइए, ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है। और दोस्तों, ये छोटा सा, ये एक ही प्लांट है और इस पर फ्लावरिंग इतनी ज़्यादा होती है कि आपसे दो तीन महीने तक इससे, इस पर फ्लावरिंग ख़त्म होने वाली नहीं है। आप इससे एक पौधा लेकर आएँगे तो आप उससे बहुत सारे सीड सेव कर सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, और नेक्स्ट ईयर आप बहुत सारे calendula ग्रो कर सकते हैं खुद ही बिना किसी खर्चे के। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा पौधा पसंद आया होगा। और दोस्तों, इसके बारे में मैं आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। लेकिन डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बात बता कहना चाहता हूँ कि दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों, अब बात सबसे पहले इसकी बात करते हैं लाइट एंड लोकेशन की। तो दोस्तों, इसको आप ऐसी जगह लगाइए, अगर आप गमले में लगा रहे हैं तब भी आप इसको ऐसी जगह रखिए जहां पर सूरज की डायरेक्ट सनलाइट आती हो, क्योंकि इसको डायरेक्ट सनलाइट बहुत पसंद होती है। और दोस्तों, बात करते हैं इसकी सॉइल की। तो इसकी सॉइल जो है, इसको लूज सॉइल पसंद, बहुत पसंद होती है। लूज सॉइल का मतलब है कि वेल ड्रेन सॉइल। अगर इसमें पानी खड़ा होगा तो ये गल जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट पौधा होता है। अगर इसके अंदर ज़्यादा देर तक पानी खड़ा हुआ और अच्छे से ड्रेन नहीं हुआ, ओवर वाटरिंग हो गई, तो ये पौधा आपका मुरझा सकता है। दोस्तों, इसके लिए आपको वेल ड्रेन सॉइल यूज करनी होगी। वेल ड्रेन ड्रेन सॉइल बनाने का तरीका, 50% आप मिट्टी, मिट्टी लीजिए, 40% उसमें रेत मिक्स कर लीजिए। रेत वही जो कंस्ट्रक्शन स्टोर पर मिलता है, हम अपने मकान बनाने में यूज करते हैं, जो नदी के दरिया के नीचे से निकलता है तले में से, वही रेत आपको मिक्स करना है इसके अंदर। और दोस्तों, इसमें आप 10-20 परसेंट, दस परसेंट या 20% आप इसमें गोबर की खाद मिक्स कर सकते हैं। दोस्तों, केमिकल फर्टिलाइजर से दूर रहिएगा, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइजर के बहुत ज़्यादा नुकसान भी होते हैं। वो एक बार तो आपके प्लांट को चमका देंगे, बट बाद में वो धीरे-धीरे आपका प्लांट मर भी सकता है।
तो दोस्तों, ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावर पौधा है और अब इसकी बात करते हैं वाटरिंग की। तो इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल पसंद नहीं है। आप इसको कम पानी दीजिए, हल्की वाटरिंग कीजिए। अगर आप इसको ज़्यादा वाटर, जैसे ही हम इसको ग्राउंड में या पोट में लगाएँगे उस टाइम एक बार हम अच्छे से पानी देंगे। उसके बाद जैसे ऊपर का सरफेस एरिया ड्राई फील होता है, देन इसको आप हल्का सा पानी दीजिए ताकि इसकी जो मिट्टी है वो मॉइस्ट रहे, नॉट सॉगी. तो दोस्तों, मेरे कहने का मतलब आप समझ गए होंगे। और दोस्तों, इसकी, इसको हम सीड से ग्रो करेंगे। तो अभी मैं फ़िलहाल इसको लेके आया हूँ कि इसके मैं सीड कलेक्ट करूँगा और कैसे इसको सीड कलेक्ट करने हैं, कैसे सेव करने हैं और नेक्स्ट ईयर इसको ग्रो करेंगे। और देन मैं आपके साथ सीज़न से पहले ही, जैसे इसका सीज़न स्टार्ट होगा उससे पहले ही मैं इसके लिए आपको वीडियो बनाकर ले आऊँगा। तो दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं आज आपको, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की और जो सीजनेबल फ्लावर होते हैं उनकी आपको अपडेट लगातार मिलती रहे मेरी, और आप गार्डनिंग सीखते रहें और दूसरों को सिखाते रहें। तो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।